मुर्गी का अंडा बना मासूम की जान का दुश्मन। मां ही निकली अपनी ही 4 वर्षीय बेटी की हत्यारिन। घर में रखे अंडे को फोड़ने से नाराज मां ने सर को दीवार में टकरा कर कर दी हत्या। सर को पीछे से पकड़कर दीवार में लड़ा दिया। कोखराज थाना क्षेत्र के इचौली गांव में एक सप्ताह पहले मासूम गायब कर मां ने अपहरण की घटना का षड्यंत्र रचाकर पुलिस को गुमराह करने का प्रयास किया। सूचना पर पुलिस अधीक्षक अभिनंदन सिंह कई थानों की फोर्स लेकर पड़ोस के कई घरों की तलाशी ली, लेकिन मासूम की कोई जानकारी नहीं मिली। मां के बयान के अनुसार पुलिस ने पड़ोसी की छत पर रखी लाश को हटाने का प्रयास कर रही किशोरी को हिरासत में लेकर पूछताछ की, लेकिन मामले का खुलासा नहीं हो पाया। पुलिस अधीक्षक ने थाना कोखराज सहित एसओजी टीम को घटना के अनावरण की जिम्मेदारी सौंपी। एसओजी और कोखराज थाना अध्यक्ष के अथक प्रयास से मासूम की कातिल मां को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। घटना का खुलासा करते हुए एसपी ने बताया कि मासूम की कातिल मां रेखा देवी ने पूछताछ में जुर्म स्वीकार करते हुए कहा कि कुमारी पायल 3 जून की शाम 5 बजे घर पर रखे दर्जनों मुर्गी के अंडे डंडा मारकर फोड़ दिए थे। घटना से नाराज होकर मासूम के बाल पकड़कर दीवार पर कई बार टकरा दिया। इससे वो मुंह से खून फेंकते हुए बेहोश हो गई। काफी देर बाद जब होश नहीं आया तो मासूम को मृत समझकर चारपाई के नीचे छिपा दिया। रात के समय मासूम का शव उठाकर पड़ोसी की छत पर कड़िया के ढेर में छिपा दिया। घटना को छिपाने के लिए ननंद ने तरीका बताया कि मासूम के अपहरण की सूचना देकर अफवाह फैला दी जाए, जिससे किसी दूसरे को हत्या का जिम्मेदार माना जाए। महिला के खिलाफ लिखा पढ़ी कर पुलिस ने जेल भेज दिया है। बाप रे।
गया है, ये क्या खुलासा किया गया है और इसमें हत्या किसने की थी, क्यों की थी?
देखिए, थाना कोखराज में 3 तारीख को ये सूचना आई कि एक बच्ची लापता है। ये सूचना 6 बजे की थी शाम में कि बच्ची 6 बजे से लापता है, परंतु जो परिवारजन हैं ये लोग थाने पर अगले दिन 4 तारीख को सुबह में आए लगभग 11 बजे। जैसे ही ये सूचना मिली, हमारे तत्काल सारे ऑफिसर्स, हमारे थाना प्रभारी, मैं स्वयं, हमारे सीओ साहब, सब लोग मौके पे पहुंचे। हम लोगों ने व्यापक सर्च अभियान चलाया और उसके बाद जब हम लोगों ने एक एक करके घरों की तलाशी लेनी शुरू की तो उस दौरान एक व्यक्ति है जो घर 2-3 घर छोड़ के उसका घर था, मृतका के 2-3 घर छोड़ के उसका घर था, उसके छत पे डेड बॉडी मिली, अरहर की लकड़ियों में दबी हुई डेड बॉडी मिली। शुरू में लोगों को यही सस्पिशन हुआ कि वो व्यक्ति दिनेश ही है जिसने हत्या करके इस घटना को अंजाम दिया है। परंतु उसके बाद हमारी जो इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, हमारी जो स्वाट टीम है और थाने की जो टीम है, इन्होंने बहुत ही प्रोफेशनल ढंग से एक एक व्यक्ति का से पूछताछ की, उनके बयान रिकॉर्ड किए, उनके बयानों में जो इनकंसिस्टेंसी थी उसके तहत ये फाइनली अनावरण घटना का हुआ कि लड़की की माँ ही इस घटना में शामिल थी, मुख्य अभियुक्ता थी।
उसने इस बात से गुस्सा होकर कि उस छोटी बच्ची ने अंडे फोड़ दिए थे, उसने उसका सर दीवार में 3-4 बार लड़ाया, जिससे कि उसके सर में अंदरूनी चोट आई और वो मौके पर ही मर गई। उसके बाद अपनी जो दो ननद हैं उन्होंने इस चीज़ को देखा और वो उन्होंने सारी घटनाक्रम को बताया कि कैसे कैसे घटनाक्रम हुआ है। उसमें उन्होंने ये बताया कि जो महिला है उसके बाद उसने बेड के नीचे उसकी लाश को छिपा दिया। उसी दौरान पूरे परिवार वाले जो बाकी लोग हैं, गांव के लोग हैं, और वो लोग सर्च कर रहे थे। अगले दिन पुलिस भी सर्च कर रही थी। उन्होंने इस महिला ने हमारे सामने भी आके गलत बयान दिया। उसके बाद इसने मौका पाके रात्रि में जब सभी लोग खोज के आके सो गए घर में, तो इसने छत पे जाके, चूँकि सभी के छत कनेक्टेड हैं, उसने दिनेश के छत पे जाके अरहर की लकड़ी वहाँ रखी थी, उसके नीचे उसकी बॉडी को छिपा दिया। और एक पूर्व प्रायोजित कार्यक्रम के तहत जब पुलिस उनके घर में घुसने लगी तो ये चिल्लाना शुरू कर दिया। जब इनको लगा कि बॉडी पुलिस वहाँ से रिट्रीव कर लेगी, जब पुलिस को मिल जाएगी तो ये फंस जाएंगे, तो इसलिए उन्होंने पहले से ही चिल्लाना शुरू कर दिया ताकि शक जो है बिल्कुल दिनेश पे जाए। परंतु दिनेश इसमें अभियुक्त नहीं है, अभियुक्त इनकी जो माँ है वही है, उन्होंने घटना को अंजाम दिया है और इस घटना का हम लोगों ने सफल अनावरण किया, जिसके लिए हम अपनी टीम को इनका प्रशंसा करते हैं और इनको पुरस्कृत किया जाएगा और आगे की जो कानूनी कार्रवाई है इसमें हम लोग कर रहे हैं।
पुलिस के लिए कितना चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि गांव वाले यही बार बार कह रहे थे कि दिनेश।
बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत ही चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि अगर किसी के घर से किसी की डेड बॉडी मिले और उसके बाद आप जरा भी इस चीज़ को लेकर शक करें कि हाँ हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, तो गांव का भी काफ़ी लोगों ने इस पर प्रेशर किया। उन लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा था कि पुलिस क्यों नहीं उसे जेल भेज रही है, परंतु हम लोगों ने बहुत प्रोफेशनली इसमें काम किया, सारे लोगों के सब बातचीत करके जो सही अभियुक्त है, जिसने सही में घटना अनावरण किया, एक घटना का कारित किया, उसको हम लोग उसको जेल भेज रहे हैं ताकि इस मामले में जस्टिस हो सके।